हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ असलाम लेकॉम वोईस उफ अमेरिका के वाशिंटन स्टूडियो से मैं हूं सारा जमान और मैं हूं साकिब अलिस्लाम अमरीकी विजरी दिफार जिम मैडर्स का पहला दोरा पाकिस्तान क्या इस्लामबाद और वाशिंटन एक दूसरे की तवकवाद पर पूरे उतर सकते हैं प्रोग्राम में और क्या कुछ शामिल है देखते हैं इसकी एक जलग यह है वोईस उफ अमेरिका की पेश्वश विजरी सिक्स्टी इस्राइल के लिए अमरीकी सफारत खाना जिरोश्रम मुन्तखिल करने पर गोर अमरीका के छोटे शहरों में चीनी कमपनियों की आमद के असरात और मेरे इन पाकिस्तान में एक अनोखा बैंक अमरीकी सफारत खाने को जिरोश्रम मुन्तखिल करने पर गोर कर रहे हैं 1995 में मनजूर होने वाले एक अमरीकी कानून के तहत 60 की दिहाई से तलवीब में काईम अमरीकी सफारत खाने को जिरोश्रम मुन्तखिल होना है तहां माजी में अमरीकी सुदू सिक्योर्टी मसायल के पेश नजर इस मनसूबे को मलतवी करते आए है सहर माज़र इस वक्त कैपिटल हिल से हमारे साथ है सहर सदर ट्रॉम्प अमरीकी स्वारत खाना क्यों यरोशिलम मुंत्किल करने पर गोई कर रहे है साकिब इसराइल अमरीका के एहम इत्तादियों में से एक है और जरॉशिलम को इसराइल कदान लुकमत बनाना सदर ट्रॉम्प के इलیک्शन कैंपेंग के दौरान किये हुए वादों में से एक है जरॉशिलम को इसराइल अपना मरकज समझता है लेकिन वहां किसी भी मुल्की अम्बैसी बाकिये नहीं है क्योंके बैनल अक्वामी बिरादरी इस खिते को अमनों मान के हवाले से तश्वीश नाक समझती है वाइट हाउस के सीनिर एडवाइजर और सेदर टरंप के दामाज जैरेट कुशन का कहना है कि इस हवाले से सेदर टरंप मुखतलिफ पहलिए पर गोर कर रही है मज़ीद तफसिलात के लिए चलते हैं इस रिपोर्ट की तरफ साल 1995 के एक कानून के मताबिक अमरीका को इसराइल में अपना सिफारत खाना यरुशला मनतकिल करना था लेकिन अमरीकी साडर को हर छे माहने बाद सेक्यर्टी वजव की बन्यात पर ये फैसला मुलतवी करने की अजाज़त है सादर्ट्रم को ये फैसला करना भी बाकी है जिस से या तो इसराइली नाराज होंगी या फलस्तिनी इसराइली उहदेदारान साबट ट्रंप को इसराइल के हक में फैसला करने पर जोर दे रहे हैं मेरा ख्याल है कि अमरीकी सदर इस खित्ते की जरूरियात को समझते हैं और यरुशिलम को इसराइल के दाइमी दारल हुकूमत के तोर पर तस्दीग करके जिसकी ख्याहिश का इलाम भी वो कर चुके हैं इस वस्दे को लागू करके वो एक एहन पैगाम देंगे लेकिन फलस्तीन की खाहिश है कि मश्रकी जरुशिलम को उनकी मस्तक्मिल की रियासत कदारल हुकूमत बनाया जाए सुदर महमूत अबास का कहना है कि जरुशिलम को इसराईल के दारल हुकूमत के तोर पर फलस्तीनी और अरब कभी कुबूल नहीं करेंगी एक फलस्तीनी शेरी का कहना है कि अमरीकी सिफारत खाने को यरुशिलम मनतके करके आने वाले वक्त में बुरे नताइच सामने आएंगी इसराईल और फलस्तीन के मसले में यरुशिलम एक एहम मौदू है और इसको इसराईल का दारल हुकूमत बनाने का मतलब है कि वो पूरी तरह से इसराईल के साथ है और फलस्तीन के साथ नहीं खिते में कुछ अरसे अम रहने के बाद पिछले हफ़ते तशद्द की लहर ने फिर जोर पकड़ा जब एक फलस्तीनी में एक इसराईली सिपाही को चाको के वार से जबके एक इसराईली आबादकार ने एक फलस्तीनी को गोली मार कर हलाग कर दिया लेकिन जेरिट कुशनर का कहना है कि ट्रॉंप अड्मिस्ट्रेशन वस्ते इशिया में अन्द कायम करने में जरूर कामियाब हो जाएगी और नियूर्ट टाइम्स के एक रिपोर्ट के मताबिक कुछ अमेरिकन उधिगारों का ख्याल है कि हो सकता है सदर्ट ट्रॉंप अमेरिकान अम्बेसी को ताल अबीब में ही रहने दे लेकिन यरिशलों को इसराइल के दार्ल हुकूमत तस्लीम कर लें साकिब जी ससास मामले पर अमरीकी सदर का फैसला जल्द मतवक्य है साहर माजिद हमारे साथ थी कैपिन हलिल से थैंक यू साहर और अमरीकी वज़र दिफाज जीम मैटस ने आज इसलामबाद में पाकिस्तान की सिविलियन और असक्री के आदत से मुलाकात की आगस्ट में सदर्ट ट्रॉंप की जनुबी एशिया के लिए पालिसी सामने आने के बाद जीम मैटस वो दूसरे आला उधिदार है जो पाकिस्तान का दौरा कर रहे है इससे कबल अक्तूबर में अमरीका के वज़र खाज या रेक्स टेलर से ने पाकिस्तान का दौरा किया था इस वक्त आईशा तन्जीम हमारे साथ है आईशा पाकिस्तान और अमरीका के तालुकात में गर्म जोशी भी है और दोनों तरफ से एक दूसरे के लिए कुछ तौकवात और कुछ मतालबात भी है तो क्या इस वक्त अपडेक्स हैं उनकी जी साथिप जिस गर्म जोशी का आप जिकर करें वो तो कुछ हरसे से ठंडी पड़ी हुई है क्योंके दोनों के तालुकात मुखासमाना नजर आ रहे हैं आज भी जब अमरीकी वजीर दिफ़ा यहां आए तो उनका इस्तक्बाल काफी सब महरी से किया गया आप कह सकते हैं उनकी जो मुलाकाते हुई हैं तबकुआत दोनों साइट से ये थी कि एकस्पेक्ट ये किया जा रहा था कि अमरीकी वजीर दिफ़ा अमरीका की तरफ से एक बड़े सखत परगाम लेकि आएंगे और पाकिस्तान को ये कहेंगे कि आप खास्ता पर अफगान तालबान और हफगानी नेट वर्क जिनकी अमरीका के मताबस लीडर्शिप पाकिस्तान में मौजूद है उनके खिलाफ कुछ करें दूसरी तवक्तों ये भी की जा रही थी कि हाफस सईद लशकर तैबा जमात दावा और खलाह इंसानियत फाउंडेशन के लीडर जो जिनको रीसिंटी एक पाकिस्तानी कोट ने रहा किया उसके अमरीका से बड़े सफ़ बियान आए तो शायद उस पर बात हो पाकिस्तान की तरफ से ये एक्सपेक्टेशन थी कि अमरीका का पेगाम सफ़ होगा लेकिन पाकिस्तान की तरफ से शायद पुश बैक ये होना था कि भी ठीक है अफगानिस्तान पर तो हम आपके साथ पावन करेंगे लेकिन आप इंडिया को अफगानिस्तान से अलग रखे और मेरे ख्याल में जो एक अमरीकी वजीर दिफार ने आने से पहले कहा था कि हम कॉमन ग्राउंड ढूनने की कोशिश करेंगे और हम वो चीज़ें ढूनने की कोशिश करेंगे जिमने हम मिलके काम कर सकेंगे तो मेबी ये वो थोड़ा सा कन्वरजन्स या कॉमन ग्राउंड हो क्योंकि हमने देखा कि रीसेंटली अमरीकी जो सेकुर्टरी अफ स्टेट सेर्टिफाइ करना था पाकिस्तान को माली अम्दाद के लिए तो उसमें लशकर-े-तैबा और हकानी नेटवर्ट का नाम था उसमें से लशकर-े-तैबा का नाम हटा दिया गया था यह कुछ हरसा पहले की बात है तो हो सकता है किनवर्जिंस इस पे हो के पाकिस्तान बिहाइन दे सीन्स अफगानिस्तान पे ज्यादा कॉआबरेशन ओफर करे और अमरीका जो है वो इंडिया पे थोड़ा सा पीछे हटे तो इसमें अफगानिस्तान पी बात हुई तो कामन ग्राउंड्स की जब बात करें तो पाकिस्तान और अमरीका तालुकात में अफगानिस्तान में क्या सुर्तिहाल चेंज होगी पाकिस्तान के उस किरदार में पाकिस्तान जो अमरीका से कहता रहा है जो डिमांड करता रहा है वो ये कि TTP जो पाकिस्तानी तालबान है वो अफगान साइट पे बैठे हैं और वो पाकिस्तान में अटैक्स करते हैं जैसे अभी हमने बेखा इसी हफ़ते पिशावर में एगरी यूनिवरस्टी में अटैक ह हम अफगानिस्तान में माजूद TTP के खिलाफ कुछ एक्शन लेने को तैयार है लेकिन जवाब में आपको पाकिस्तान में माजूद अफगान तालिबान की लिए टिशिक के खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा आशाय तन्जीम हमारे साथ इसलाम अबाद से जहां अमरीकी वज़र इतफार जिम मैटिस मौझूद है और आला अफदिदारों से मौलकाते कर रहे है थैंकियो आईशा अर अमरीकी वज़र खारजा जिम मैटिस के दोरे के बारे में हम अपने आज के महमान से भी बात करेंगे अबसे कुछी देर बाद इस वक्त आपको एक और खबर देते चलें गुज़र इसला साल अमरीकी इंतखाबात में टारल्ल ट्रम्प की सदार्ती महम के रूस से मुबज़ना तालुकात की तहकीकात बदस्तूर जारी हैं तद्याकार गोर कर रहे हैं कि कौमी सलामती के साबक मशीर जनरल माइकल फिन जिन पर रूसी एहलकारों से राबतों के बारे में एफबियाई से जूट बोलने के लजाम में फर्द जर्म आयत की गई मजीद किन हकाइक से परदा उठाएंगे सद्र ट्रम्प ने एक बार फिर कहा है कि रूस के साथ उनकी इंतखाबी महिम का कोई गट चोड थाबित नहीं हो पा रहा तहकीकाती खियादत फेडरल बियूर ओफ इंवेस्टिगेशन या फबियाई के साबिक डिरेक्टर राब उन्होंने हाल ही में एक फबियाई एजिन को ट्रम्प मुखालिफ पगामात भीजने पर अपनी तहकीकाती टीम से अलग भी कर दिया जिसके रद्धे अमल में सद्र ट्रम्प ने ट्विटर पर फबियाई को सखत तनकीद का निशना बनाया जवाबन एफबियाई ने भी ट्विटर पर अपनी साख का दिफा किया और पाकिस्तान की स्यासत में जारी उतार चरहाऊ समय दुनिया बर से ताज़ा तरीन खबरों और तन्जियों के लिए आई ये हमारी वेबसाइट और्दू-वी-ओ-डाट-काम पर पाकिस्तान और साओध एरब के दर्मियान शहाब टू नामी फाजी मुश्तरका मुश्के जारी हैं रियाद में तफसीलात आप पड़ सकते हैं और्दू-वी-ओ-डाट-काम पर पाकिस्तान के पहले रोकी बैंक जहां खाने के लिए जेर में पैसे होने जरूर नहीं लेकिन इस वक्त पेश है वर्ल व्यू जिसमें शामिल होती है दुनिया भर से कुछ एहम और दिल्चस्प खबर है अक्वाम मुटाहिदे के सेकेटरी जनरो इंटोनियो गरुरेश ने यमन में जंग बंदी का मतालबा करते हुए कहा है कि दारुल हुपुमत सिना के करीब जड़पु से मुल्क में इंसानी इंदात की कोशिशیں मुटासर हो रही है अलाके में होसी बागी और साबिक सदर अली अज़िए पोच्छ के रम्यान जड़तों में तरजनों अफराद हलाक हो चुके है आज से शुरू होने वाली जिनुबी कोरिया और अमरीका की बड़े पेमाने की पांच रोजा जंग मश्कों में सैंक्डों जंगी तयारे हिस्सा ले रहे है शुमाली कुरिया के मताबिक ये मश्के कुरियाई ख़ते को जंग के दहाने पर ले आई है वर्तानिया की वजिराजम ख्रीसा में वर्सल्स में अपने आरिश हमनस्प के साथ ये लहज़गी के हवाले से नजाकरात के आखरी दोर में शिक्त कर रही है उमीद की जा रही है कि हत्मी डील पर आज इत्पा के राय मिम्किन है वर्तानिया पहले ही ये योटी यूनियन पर 50 बिलिन डॉलर की अदाईगी समय करिम दालबात का रिजामन्द हो चुका है किनिया के साहिली इलाके वतामों में कच्छों के रेस्क्यों की सलाना कोशिश का आगास कर दिया गया है ये कच्छों दूदरा साहिलों से इंडियन ओशिन में शामियन वाले प्लास्टिकी अदूटकी में फंसकर जिनिया के साहिली इलाकों पर पहुंच जाते हैं क्लासिक पॉलुशन इस वक्त नेरोबी में यूएन इन्वार्मेंट इसम्ली का सबसे बड़ा मोदू है पाकिस्तान पहुंचने से पहले अमरीकी वजिर इदफार जिम मैटिस ने सहाफियों से गुफ्तकों के दौरान अफगान जंग का हवाला देते हुए कहा कि चुँके दुनिया के 49 मुल्क इसमें शामल है तो मकासब के हुसूल के लिए तेजी से काम करना जरूरी है जब दुनिया के 49 मुमालिक और अफगानिस्तान एक तबाह कुम तवील जंग लड़ रहे हों तो मामले की संगीनी का अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं ये अक्तिसादी तोर पर दुनिया की ताकतवर तरीन और सबसे पुरानी जहमूरी कोवते हैं ये इखलाकी, अक्तिसादी, सफार्ती और यकीन नसकरी इतबार से भी ताकतवर मुमालिक है लहाजा मेरी राए में जनूबी एशिया में मौशी तरक्की की खातिर, इस तैकाम की बहाली के लिए हमारा मिल कर काम करना इंतहाई अहम है तो अब तक पाकिस्तान की तरफ से अमरीका को जो इशारे मिल रहे हैं, उनसे क्या जाहिए हैं बात करेंगे वाशिंटन के ताकी की अदारे, Atlantic Council में, South Asia Center के Director Bharat Gopalaswamy से Bharat, welcome to View 360. So, Secretary Mattis indicated that there is a sense of urgency when you have 39 nations involved in one war in Afghanistan. Are you sensing the same urgency from it? I think the urgency vis-a-vis Pakistan is more about taking Pakistan's considerations and its concerns seriously. It's not about America. It is, at the end of the day, it is America's war. Pakistan is an ally on war on terror. So, there is a seriousness about it. I'm not sure that there is an urgency about it. You don't sense an urgency in Pakistan right now. लेकिन आपका कहना ये है के जहां तक पागसान के मफादात का तालोग है तो उस लिहाद से पागसान में एक अरजंसी पाए जाती है के अमेरिका उनको चूंसिर भी करे. When it comes to Pakistan's concerns, one of the things we see right now is that Pakistan is constantly saying, one, that there are no terrorist safe havens in Pakistan. And number two, that they are in Afghanistan from where attacks are now being staged in Pakistan. Do you think that Washington can mediate upon this issue between Afghanistan and Pakistan? You see, they can only mediate as long as there is a consensus about what the problem is. The problem as far as Washington is concerned, Pakistan is a part of the problem. And whereas Pakistan is concerned, America is a big part of this problem. So there is a big problem on where there is a consensus. And if we had consensus about this problem, then you'll have the same amount of urgency. You'll also have the same, you'll have shared concerns and you'll also have a shared solution. So one side has an urgency issue. Whereas the other side, I'm not saying that Pakistan does not take terrorism seriously. Now it's concerned about the urgency of where this is heading. But they're all overall concerned about what the scale and scope of the problem is. So America, Pakistan and Afghanistan के दिर्मियान इस मामले पे इत्वा कराए बहुत जरूरी है कि मसला क्या है, कहा है और उसकी शिदत क्या है. So Washington का जहां तक इस मामले में किर्दार है कि वो जो पाकिसान के इल्जामात हैं कि अफगानिस्तान में TTP के एहलकार मौजूद हैं जो वहां से अब हमले कर रहे हैं. तो उस मामले पे वाशिंटन सिर्फ तभी कोई एहन के दार अदा कर सकता है जब तीनों पार्टी का इस हवाले से इत्वा को के मसला क्या है और कहां से हो रहा है. Now looking at some recent developments in Pakistan, we saw that Hafiz Saeed, who has been declared a terrorist by US, UN and India, he is not only free in Pakistan, but he has said that he is going to participate in general elections next year. The other big development we saw was the sit-in that was held by an extreme right-wing party, which was only ended after an agreement was done on their terms. So when you see these two major incidents happening in Pakistan, how does this affect Washington's confidence in Pakistan's resolve to fight terrorism and extremism? Obviously, you know, when something like this happens, you don't take Pakistan's words seriously about whether it has safe havens or not, or on the other hand, whether you're taking terrorism seriously. Tomorrow, can you imagine a situation where an American senator will be sitting on face-to-face and negotiating with somebody like Hafiz Saeed, if his political party is mainstream, or for that matter, an Indian politician will have to sit and talk with Hafiz Saeed. When you're seeing a trajectory like this, it makes everybody on the other side nervous, and also, it's not a very reassuring situation. So, in Pakistan, the developments in Pakistan, that Hafiz Saeed announced that they will have an agreement in Islamabad, and that the agreement was in the other side of the country, which has been ruined in Washington, and will have to be more questions that the the-pakistan, which is the-pakistan's-pakistan-dashat-gandhi, which is the-pakistan-dashat-gandhi is also the-pakistan-dashat-gandhi. And also, this question will be more important to be asked to be asked, whether it is a matter of the-pakistan-dashat-gandhi, and whether it is possible that the-pakistan-dashat-gandhi is also the-pakistan-dashat-gandhi, that the U.S. is ready to then take, in a way, take control of things, do it by itself. Does that indicate anything about the CIA drone program, which is very unpopular in Pakistan? I think there's a bigger issue there. The bigger issue is not about the drone programs. The drone programs will continue to go on. I have no doubt in my mind about how these drone programs will go on. But the bigger issue is you can sense the mood inside the U.S. administration, and you can also sense the matters as one of the persons who has, still has confidence in Pakistan. You see the other cabinet officials slowly drifting away from that confidence. So, Bharat says that the drone program is not only a problem, but it is more than it is that what is going on in Washington, in Pakistan, is thinking about what is going on. Matters, Security Matters, in fact, is their opinion in Pakistan, is their trust in Pakistan. Last but not the least, the U.S. firepower in Afghanistan has increased. And General Nicholson said that three times more airstrikes have happened in the recent past than compared to a few months ago. Is U.S. firepower in Afghanistan not enough to bring the Taliban to the negotiation table? Well, it hasn't worked yet. But now they've increased it. That's what they're saying, that now they have many more options. The rules have been relaxed for them to actually go after elements in Afghanistan. Yes, I think you'll see a sustained and increased amount of violence. And, you know, Taliban strategy has always been asymmetry, one that of asymmetry. And you'll have to see what those consequences of increase in firepower is. And I think, you know, I think it's going to produce results, but I don't, you know, we should manage our expectations, basically what it's going to be. And it may not, the firepower alone may not bring Taliban to the negotiation table. That's what, that's my unwritten, unsaid saying. So, Huhrab says that, if America is going to useшт sıинamal 열심히 use against Afghanistan as well, the firepower has more. But it's not meant to it that this Taliban have no given in the games. तक बिलाएगी माज़ी में नहीं ला सकी तो अब भी जो तवक्वात हैं उनको हकीकत पर मबनी होना चाहिए तेंक यू वेरी मच भरग गुपाला स्वामी अज़ विरीली अप्रिशेट चॉर थाइम और इंसाइट और पिछले कुछ हरसे से दस से पंदरा सालों के दौरान अमरीका की कंपनियों ने मैनिफेक्शन के मुलाजबतें चीन मुनितकिल कर दी जिससे यहां चोटे शेहरों की मुईशत को सक्त नुकसान पहुचा लेकिन दिल्चस्प बात यहां की कुछ कंपिया यहां सरमाया कारी कर रही है चलते हैं अमरीकी रियसत अकन साग के चोटे से कस्पे में और देखते हैं कि वहां चीनी फैक्टरी खुने से अमरीके को अपना मुस्तक्बिल कैसा नजर आ रहा है फैर्स सिटी दरियाए मिसस पी के किनारे एक चोटा सा कस्पा है यहां चीन की बड़ी टेक्स्टाइल कंपनी शेडम रोई एक ऐसी फैक्टरी में धागा बनाने के काम पर सरमाया कारी कर रही है जहां पहले जापानी टीवी बनाए जाते थे मेर लेरी ब्राइन केहते हैं कि कंपनी ने मकामी कम्यूनिटी कॉलिज के साथ ट्रेनिंग देने का काम शुरू कर दिया है मेरे ख्याल में सब खुछ हैं और इंतजार में हैं अगर वो कल लोगों से दर्कासने तलब करें तो हजारों की तादाद में लोग आएंगे रोरी कंटनी का प्रोजेक्ट अरकेंसा की कपास की सालाना दो लाग गाठें इस्तेमाल करेगा और ये अरकेंसा की तकरीबन कुल सालाना रूई की पैदावार के बराबर है जिसके वज़े से अरकेंसा एकोनामिक डिवलिप्मेंट कमिशन के एक्जेकिटिव डिरेक्टर माइक प्रेस्टन का पास की काश में इजाफे की तबक्र कर रहे हैं तो इससे तबदीली आएगी लोग कमाएंगे वो भी जो उनके साथ काम करेंगे और वो भी जो उनके दर्मयान में होंगे वसंकिसान, मजदूर, ट्रांस्पोर्डर्स और सामान को फैक्टरी तक प्रेस्टन के लिए तेस्जोरे लोगों के लिए फवाइद लामहदूद है अमरीका में कुछ चीनी सर्मायाकारों को लेबर यूनियन्स की चानिफ से काम के महाल में फर्क की वज़ा से मुश्किलात का सामना है अर्किंसा की गवर्नर ऐसा हचिंसन अपनी रियास्त में तक्रीबन दो अरब डॉलर्स की चीनी सर्मायाकारी लाए है वो कहते हैं कि कल्चर की फर्क पर हमें काम करना होगा हम चीनी ताजरों और काम करने वालों से बहुत कुछ सीख सकते हैं और हो सकता है कि उनमें से कुछ चीजें बहुत अच्छी हो जो हम ये अपने हाँ भी अपना सकें चीन के ताजरों को यहां कुछ अच्छे तरज अमल देखने को मिलेंगे जिरें शायद वो अपनाना चाहेंगे इसे तबादले दोने जानब के लिए अच्छे होते हैं ये ना सरफ मेरे बिजनिस बलके यहां के तमाम बिजनिस के लिए सूद मन्द है ये तमाम सरमाय और पैसा इसी चोटी सी कम्यूनिटी के लिए बहुत फायदे मन्द थाबत होगा चीनी कम्पनी का आज सो नए नौकरियां पैदा करने का बादा और पंदरा डॉलर फी घंटा मावज़ा यहां के रहनुमाओं के लिए खुसुसन होसला अफ़ा है क्योंकि कैई दहायों से इक्तिसादी तौर पर कमजोर इस कजबे के लिए ये तक्रीमन दुगना मावज़ा है पिंजान के साथ सबाशा खान अर्दू वियोरे अबा जैसे करोन लोग जहां हर रोस इमानदारी से काम पर लगे हो चाहे वो दफ्तर में हो या खेतों में सडके हो बॉर्डर्स खेल का मैदान या को इंटरनेशनल स्टेट जब पाकिस्तान का नाम रोशन करने वालों की कहानिया कहने के लिए हमारे पास वक्त कम पर जाए जब पुरा मुल्क है खुद को आगे ले जाने में लगा हो तो फिर दुनिया प्भान में उसका परसेप्शन नुट्टी भर लोग क्यों बनाते हैं लगता है थोड़ी महनत और करनी होगी हमें भी ब्यूत्रे सिक्स्टी सिर्फ आज न्यूस पर बैंक का नाम सुनते ये जहन में ख्याल आता है रकम का और लेन देन का लेकिन कराची में अब एक ऐसा बैंक प्रिकाम कर रहा है जहां खाते नहीं खोले जाते बलकि गरीबों का पेट भरा जाता है तो इस व αυτό के मेरिन पाकिस्टान में चलते हैं पाकिस्टान के पहले रोटी बैंक अब्दोरशीद रोजाणा दुपहर होते ही एक ऐसे बैंक में जाता है जहां उसे रकम के लेन देन नहीं करनी पड़ती बिलकि यहाँ से अगर उसे कुछ मिलता है तो वो है खाना ये है कराची के लाके नुमाईश चौरंगी पर पाकिस्तान का पहला रोटी बैंक फ़फाही तन्जीम सेलानी ट्रस्ट के जाने से गायम किये गए इस रोटी बैंक में जरूरत मंदों को बाइज़त तरीके से मैयारी खाना फराम किया जाता है और बदले में पोटी बैंक को अगर कुछ मिलता है तो वो है गरीबोपी दुआएं मैं इस वह से खाना ले जाती हूँ मेरी त्याम दनी नी है मैं घरों का काम करती हूँ जिसमें मुझे पैसे नहीं मिलते अल्ला का शुकर है सिलानी वालों का बहुत एसान है कि मुझे शन्मिंदी की नहीं होती यहां से खाना ले जाती है शन्मिंदी में आती है अपना कार दिखाती है और ले जाती हूँ राश्ट यहां काम करने वाले रियाज महमूद कहते हैं कि रोटी बैंक का जादा इनहसार सलानी वेलफेटरस के किचिन पर है लेकिन लोग घरों का बचे हुआ खाना या किसी तकरीब का इजाफी पकवान भी इस बैंक में जमा करा सकते हैं पीर के दिन चिकन कराई होती है, मंगल को आलू कीमा होता है, बुट को डाल फराई भी रखते हैं, बिरियाने भी होती है 700-800 अफराद का खाना रोजाना डेली, तक्रिबन 400-400 अफराद दोपैर में सुबागे टाम पर खाना लेके जाते हैं यहां से खाना लेने का तरीका भी इंतहाई सादा है गरीबों की भूख खतम करने वारी रोटी बैंक में रोजाना 15 घटे तक खाने का लेंडे होता है और एक दिन में दो बार यहां से खाना लिया जा सकता है कुछ इस तरह कि पेट भी भर जाए सफेद पोशी का भरम भी रहे आज के लिए बस इतना ही वियो 360 के बारे में अपने फीड़बैक के लिए आए फेस्बुक डाट कॉम स्लाश व्योय उल्डुके पेज़ पर साहर जमान और साकर विल इसलाम को इजाज़त दीजिए खुदा हाफिज में ग्योथ झाल अगया पैसर तो अड्यक्ड के झाल झाल